gajar ka halwa हम सभी का फेवरेट होता है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ ट्रेडिशनल यानी कि पुराने तरीके से जो gajar ka halwa बनाया जाता था, जो मम्मी, दादी, नानी बनाती थी, वही वाली रेसिपी है। जैसे मेरे घर पे इस तरीके से हलवे बनाए जाते थे और वो बहुत ज़्यादा डिलीशियस होता है, बहुत ज़्यादा हेल्दी, मतलब आपका पेट भर जाएगा लेकिन मन कभी नहीं भरेगा, ऐसा लगेगा और एक चम्मच खा लूँ, इतना ज़्यादा डिलीशियस ये हलवा बनकर रेडी होता है। रेसिपी को ज़रूर देखिए एंड तक, पसंद आएगी तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए, बिल्कुल पुराने तरीके से जो पीसी हुई गाजर के हलवे या फिर उब-, उबाले हुए gajar ka halwa बनता है ना, वो इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता है। मैं एकदम सही बात बोल रही हूँ, मैंने ट्राई किया, मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगे तो, लेकिन जो पुराने तरीके से जो हलवा बनाया जाता है ग्रेट करके, वो बेस्ट तरीका होता है। आप सभी का स्वागत है Kitchen to Kitchen में। तो सबसे पहले गाजर को धो लेना है। एक केजी गा-, गाजर लिया है मैंने, एक किलो कैरेट गाजर ले लिया है। उसे अच्छे से धो करके छिलका निकाल लिया है, बढ़िया से ग्रेट कर लेना है। ये देखिए हमने ग्रेट कर लिया फटाफट से गाजर को, बहुत सुंदर लग रहा है ना। तो चलिए अब बना लेते हैं फटाफट से। तो इसे बनाने के लिए हमने कढ़ाई में डाल दिया है दो बड़े चम्मच शुद्ध देसी घी, जो घी घर पे ही बनाया है, मतलब मेरी मम्मी ने ये घी बनाकर भेजा है। और अब इसमें हम घी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करने देना, मतलब होने नहीं देना है, करने नहीं देना है, होने नहीं देना। और गाजर जो ग्रेट किया हुआ है उसे हम डाल देंगे कढ़ाई के अंदर। गैस का फ्लेम अब भी हमें रखना है स्लो, यानी कि धीमे आंच पे इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक करके अच्छे से घी के साथ भुनने देंगे। तो ये देखिए गाजर हल्के से गल चुके हैं, कलर चेंज हो चुका है और बढ़िया वाली घी की खुशबू आ रही है। और अच्छे से एक बार चला देते हैं। अब इसमें हम दूध डालेंगे। तो जितना मैंने गाजर लिया था, मतलब एक किलो गाजर लिया था, तो एक लीटर दूध लेना है, मतलब बराबर क्वांटिटी रखिए, बहुत ज़्यादा मतलब दिमाग में जोर नहीं देना है कि कितना गाजर और कितना दूध मतलब चाहिए। जितना गाजर रहेगा उसके हिसाब से दूध ले लीजिए बराबर के क्वांटिटी में। और इसमें मैं एक कप के करीबन चीनी डाल रही हूँ। चीनी की मात्रा अपने हिस-, अपने आप अपने हिसाब से <laughs> ज़्यादा या कम कर सकते हैं। आज हो क्या गया है डब करते टाइम मुझे ही नहीं समझ में आ रहा, मतलब कि ऐसा लग रहा है कि फिर से जाके एक चम्मच gajar ka halwa खा लूँ, क्योंकि मेरा फेवरेट है, बहुत ज़्यादा मतलब पसंद है मुझे gajar ka halwa. इसे ढक दिया सारी चीज़ों को डाल करके। इसे हम अब पंद्रह मिनट के लिए मध्यम आंच पे यानी कि मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे और बीच-बीच में आप चला लीजिएगा एक दो बार। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब कि जो गाजर है वो गलना स्टार्ट हो चुका है। एक बार अच्छे से चला देते हैं हम इसे। और अब जो है इसमें हम डालेंगे हरी इलायची, जिसे बढ़िया से कूट लीजिए, अगर इलायची का पाउडर है वो डाल दीजिए। और दो से तीन चम्मच कटे हुए ड्राई फ्रूट, जिसमें मैंने डाला है काजू, बादाम, पिस्ता। आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है वो डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया। और अब जो है हमें इसे चलाते हुए, अब गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया। अब हाई फ्लेम पे क्योंकि ऑलरेडी गाजर पक चुका है, अब हमें दूध को अच्छे से मतलब कि ये करना है, कम कर लेना है मतलब गाजर में मिक्स हो जाना चाहिए। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक नया इंग्रेडिएंट जो कि मम्मी, दादी, नानी नहीं डालती थी, लेकिन ये ज़रूर आप डालिएगा। एक पैकेट मतलब जो दस रुपए वाला पैकेट आता है ना मिल्क पाउडर का, उसे डाल दीजिएगा। फ्रेंड्स, इतना गजब का टेस्ट मतलब आता है ना कि मैं क्या ही बताऊँ, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब भी gajar ka halwa बनाइएगा तो उसमें मिल्क पाउडर ऐड कर दीजिएगा बस, और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। और फिर से हम इसमें घी डालेंगे दो चम्मच, क्योंकि हलवा हो गाजर का और घी की कंजूसी हो जाए तो मज़ा नहीं आएगा, इसलिए इसमें फिर से हमने घी डाला है। और अब अच्छे तरीके से फिर से हम इसे चलाते हुए पकाएँगे अच्छे से। तो ये देखिए लगभग दूध, घी सारी चीज़ें मतलब गाजर के अंदर जा चुकी है, पूरा भर भर के स्वाद वाला हलवा बनने वाला है हमारा स्वादिष्ट। और ये देखिए जो घी यूज़ किया है वो किनारे में आपको नजर आ रहा है। जब gajar ka halwa अच्छे से पक जाएगा, बन जाएगा ना, तो जो हमने घी यूज़ किया है वो किनारे अपने आप किनारों में आपको नजर आने लगेगा इस तरीके से। तो समझ जाइए कि gajar ka halwa आपका परफेक्टली बनकर रेडी हो गया। बस और कुछ सेकंड के लिए हम हाई फ्लेम पे चलाते हुए इसे पका लेंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा gajar ka halwa बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो बंद कर देते हैं गैस को और इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल दीजिए। आप इसे ठंडा या गर्म या फिर फ्रीज में स्टोर करके भी एक हफ्ते तक रखकर एंजॉय कर सकते हैं, खा सकते हैं, बिल्कुल खराब नहीं होता है। और रेसिपी उम्मीद करती हूँ पसंद आएगी ही आएगी, क्योंकि ये मेरी फेवरेट रेसिपी है और मतलब मेरा फेवरेट डिश आप बोल सकते हैं, जो कि मतलब मेरे दिल के मन के बहुत करीब है। मैं मतलब एक किलो gajar ka halwa है ना, दो दिन में तो खा ही जाऊंगी, इतना मेरा फेवरेट है। और इस तरीके से अगर बना हो तो आपका भी फेवरेट बन जाएगा। तो बनाइए, खाइए, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching my video.